जनपर सरस ने दमंगई दिखाते हुए फारेष्ट चौकी से अपने ट्रेक्टर को छुड़ाया जिसका वीडियो सोसल मीडिया में आज खुब वायरल हो रहा है दरसल पूरा मामला अनुपूर जिले का है जहां पर अनुपूर जिले के राजिन्द ग्राम इस्थित चौकी स फारेष्ट की चौकी थी जहां पर बलपूर वक नेम सी जो की जनपरस दस्ते हैं छेतर के ही उन्होंने अपने साथियों के साथ आकर गुंडागरदी करते हुए गाली गलोच की धक्का मुकी की एवं ट्रेक्टर को छुड़ा कर ले गे जिसकी रिपोर्ट उन्होंने साथ, साथ, सार,ยर्차ण, एवाद, साथ, साथ, सार, सार एवाद activities in the T मेरा है जो शक्राइब फगरा है बार जया है कि वीडिटी पाना वह journalism कि दॉञतव हो नहीं आरहा हो मेरा मोषा मिल आ पर जो है प्रे थो मिलने है अधिर यह कleri टो कित करें आज तो इस नहीं आज थो ऐस आखे पास हैं प्तास हाजार कंपही आगे प्रश्ट क्या मॉअम्ला हुआ है कल रात को 17 अक्टूबर को बंबनी चौकी में हम लोग ने ट्रक्र को लवरास्ते से मतलब पकड़ा था ठीक है उसमें रेद भरा हुआ था ट्रक्र में तो उसे कागज्यात की पूस्ताज की कि कि क्या कागज है रेद के तो कोई ड्राइव पर दौरा कोई कागज ही दिखाया गए तो फिर हम उने कारवाई करते हुए उसको चौकी में लागे खड़ा किया था पंबनी चौकी में ही फिक है गिरारी सरकल में आता है वो उसके बाद आधे घंटे के बाद जनपस अदस हैं नेम सिंग करके उनके साथ 8-10 लोग थे व तो वही है उसके आध पिर हम लोगों ने रात को ही थाने में आके पूरी घटना की जनकरी थी और रेपोर्ट की थी और अभी F.I.R हो गई है लूट की उसमें F.I.R हो गई है वही है वही है विवाद की कर्मितारिक साथ मार्पिल भी है दक्ता मुकी हुई है गाले कलोच ह सरकल कुछ असमाजिक तत्तो दौर अफोरेष्ट के कबजे से गारी छुडा कर लेगी क्या है पूरा मौमरा ताना राजविन ग्राम शेत अंतरगत एक शिकायत प्राप्त हुई है और वीडियो में भी सोशल मेडियो में एक वीडियो वाइरल हो रहा है जो भी जिसको संग विभाग है उनके दौरा एक आवेदन पत्र प्रस्तूत किया गया है जिस आवेदन पत्र पर से हमने फाया डर्च की है जिसमें बी एनेस की धारा 309 ब्रैकट में 4 और धारा 132, धारा 221, 296 और 3 ब्रैकट 5 में इन सेक्शन्स में फाया डर्च की गई है और तक का आगे जल अधिस जल इसमें कारवाई करके जो आरोपी है उनको ग्रफतार किया लेगा